फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आपके साथ एक सिंपल सा गेम शेयर करने वाली हूँ। ये अगर आपके बच्चे ने सॉल्व कर लिया ना तो मैं आपसे शर्त लगा सकती हूँ कि आपका बच्चा होने वाला है बहुत ही बढ़िया वाला जीनियस। जी हाँ, जीनियस होने वाला है। पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ क्या है ये गेम। देखिए, इस गेम में क्या करना है, आपने बच्चे को देना है इस तरीके से एक पिक्चर बना के। अब रूल क्या है, फर्स्ट रूल ये है कि हर लाइन का जो टोटल है वो आना चाहिए फोर्टीन। चाहे मैं ऐसे सम करूं या ऐसे सम करूं या ऐसे सम करूं। एक्चुअली मेरे पास ना अभी एक दो दिन पहले ही एक कमेंट आया था कि आपने ये वीडियो उस चैनल से कॉपी करी है, और जब मैंने चेक किया तो उस चैनल की वीडियो मेरे चैनल की वीडियो के सेकंड डे पर गई है। तो आप सोच सकते हो किसने किसे कॉपी किया है। यूट्यूब पे आज की डेट में इतने सारे चैनल्स हो चुके हैं। जब से मैं ये वर्कशीट्स वगैरह शेयर करती हूँ ना, सब औरतों को शौक चढ़ गया है कि वर्कशीट शेयर करने का। तो प्लीज़ अगर आप मुझे कमेंट कर रहे हो ना कि आपने कॉपी किया है, तो प्लीज़ पहले चेक कर लीजिए। मुझे बहुत बुरा लगता है जब आप लोग इस तरीके से बातें करते हो, इस तरीके के कमेंट्स करते हो। दूसरा रूल जो है कि वन से सेवन तक के नंबर को हमने यूज़ करना है इसमें। तो चलो फिर देखते हैं कैसे यूज़ करना है। और हाँ, तीसरा रूल भी तो है। तीसरा रूल ये है कि वन से सेवन तक के जो नंबर्स को यूज़ करना है उसे हम एक ही बार यूज़ कर सकते हैं। तो चलो सॉल्व करते हैं। सबसे आसान तरीका इसका मैं आपको बता देती हूँ कि बीच में आप लिख लीजिए सबसे बड़ा वाला नंबर, लिख लिया। अब हम लोग चेक करेंगे कि फोर्टीन हम कैसे बना सकते हैं। जैसे मान लो सेवन है तो बच गया सेवन। अब सेवन को मैं कैसे कैसे कट कर सकती हूँ, वन और सिक्स में, फोर और थ्री में और फाइव और टू में। लीजिए, हो गई मेरी सॉल्व पज़ल। तो मैंने क्या किया, जो भी सबसे बड़ा वाला नंबर है उसे मैंने बीच में लिख लिया और फिर इस तरीके से सॉल्व कर दिया। तो बहुत आसान तरीका है। इसी तरीके से मैं ट्रायंगल का भी दिखाना चाहती हूँ। इसमें भी रूल ये है कि आपको यूज़ करना है ट्वेंटी तक का सम आना चाहिए। यूज़ करना है आपने वन से नाइन तक के नंबर्स को इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से ट्वेंटी सम आना चाहिए। देखते हैं कैसे हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका इसका भी मैं आपको बताती हूँ। जैसे इसमें वन से नाइन तक यूज़ करना है तो मैं क्या करूँगी, नाइन और वन ये दोनों यूज़ कर लूँगी। One two three four five six seven eight nine. तो मैंने क्या यूज़ कर लिया, नाइन और वन। ठीक है, अब नाइन और वन मैंने यूज़ कर लिया है तो क्या बचा, मुझे अभी ऐड करना है टेन। तो टेन के लिए मैं क्या यूज़ कर सकती हूँ, सेवन और थ्री। आप चाहो तो सेवन इधर लिख सकते हो, थ्री उधर भी लिख सकते हो। अब मैंने थ्री ऐड कर लिया तो मुझे अभी और क्या चाहिए, अभी मुझे चाहिए सेवनटीन। अब सेवन तो मैं पहले ही यूज़ कर चुकी हूँ।
तो मैं क्या करूँगी, अब मेरे पास जो बचे हैं two three four five six seven eight, इनमें से किसी भी नंबर को ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे लिखूँगी एट। तो एट मैंने यूज़ कर लिया, फोर, ठीक है, तो ये होगा ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, तो यहाँ पर मैं लिख दूँगी फाइव, ठीक है ना। अब मुझे यहाँ पर लिखना है ये कितना हुआ, seven eight nine ten eleven twelve, तो ये हो गया है ट्वेल्व। ट्वेंटी में से ट्वेल्व गए तो बचा एट, तो मैंने कौन कौन से यूज़ कर लिए इसमें, एट। तो एट कैसे बचा है, सिक्स और टू, तो मैं किसी भी बॉक्स में सिक्स लिख लूँगी और टू लिख लूँगी। तो अब आप सम करेंगे तो किसी भी साइड का सम ट्वेंटी आएगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लोगे। हर रिपीटेड वीडियो को देखने से अच्छा है कि आप ऐसे चैनल को सब्सक्राइब करो जहां पर वीडियो सबसे पहले आती है। वर्कशीट्स की, गेम्स की वीडियो सबसे पहले मेरे पास ही आती है, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you, thanks for watching.